तो जैसा कि हम बात कर रहे थे शनि और सूर्य या सूर्य और शनि की युति के बारे में, इस वीडियो में हम जानेंगे पंचम भाव में किसी जातक के अगर चार्ट में ये युति हो तो किस प्रकार के रिजल्ट सामने आ सकते हैं। पंचम भाव में अगर शनि और सूर्य स्थित हैं तो जातक स्वभाव से चिड़चिड़ा हो सकता है, सनकी हो सकता है, वो अपनी संतान और अपने पिता और परिवारजनों से काफ़ी मतभेद रखने वाला हो सकता है। लेकिन इस युति का एक सबसे बड़ा फायदा है, जातक बहुत अनुशासित होगा, जातक बहुत कठोर होगा, मानसिक रूप से दृढ़ होगा। कभी-कभी वो अपने निर्णयों से पीछे नहीं हटेगा, जो कुछ उसने प्लान किया है, जो कुछ उसने सोचा है, वो उसी पर अडिग रहेगा। ऐसा जातक हमेशा अगर अपने टारगेट को फोकस में रखे तो वो जरूर सक्सेसफुल होता है। कभी-कभी ऐसे जातकों को कुछ याद करने में थोड़ी कठिनाई आ सकती है या इनको थोड़ा देरी लग सकती है जब भी कोई चीज़ को याद करते हैं या पढ़ाई के मामले में थोड़ा सा इनको डिले होगा। ऐसे जातक मानसिक रूप से दृढ़ तो होंगे लेकिन मानसिक रूप से कठोर कभी-कभी ये नहीं होते हैं। इनके मन में काफ़ी विचलन उत्पन्न होगा। अगर चंद्रमा का संबंध इन दोनों ग्रहों से बन जाता है तो इस बात की और ज़्यादा संभावना बन जाती है कि जातक का मन काफ़ी विचलित होता रहेगा बार-बार। इसके अलावा ऐसे जातक काफ़ी गुस्सैल हो सकते हैं, लेकिन इनका नाराज होना, इनका गुस्सा, ये सब सही बात के लिए होगा, ये गलत बात के लिए कभी गुस्सा नहीं होंगे। इसके अलावा ऐसे जातक अपनी लाइफ को बहुत रेस्ट्रिक्टेड तरीके से जीते हैं, इस बात की भी प्रबल संभावना है। ऐसे जातक अगर स्पेकुलेशन में पड़ जाएं, लॉटरी वगैरह, सट्टा वगैरह की इनको अगर लत लग जाए तो बहुत ही ज़्यादा इनको नुकसान हो सकता है। ऐसे जातकों को हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट के लिए सोचना चाहिए, इनको लॉन्ग टर्म में ही फ़ायदा मिल सकता है। लेटर एज में ऐसे जातक अपनी क्षमताओं की वजह से ज़्यादा फेमस हो सकते हैं, ये राजनीति की तरफ ज़्यादा रुझान रखते हैं, खेलों में या कोई ऐसा कार्य जहाँ पे आपको बहुत लंबे समय तक प्लानिंग करनी पड़ती है, बहुत ही देरी से कोई काम करना पड़ता है, बहुत स्लो स्लो चलना पड़ता है। अब अगर सूर्य यहाँ ज़्यादा प्रबल हुआ तो निश्चित ही जातक को इसका फायदा मिलेगा और जातक कोई भी प्रकार का निर्णय लेने में या कोई योजना बनाने में काफ़ी माहिर होगा। अगर शनि ज़्यादा प्रबल हो तो जातक के जीवन में अनुशासन की अधिकता हो जाएगी, जातक हर रिश्ते में अनुशासित रहेगा, वो अपने ऊपर कुछ बाउंडेशंस को फील करेगा। फिर ऐसे जातकों की रुचि प्रेम संबंधों में ज़्यादा नहीं रहती, ये प्रैक्टिकल ज़्यादा होते हैं। चाहे प्रेम संबंध ले लो, चाहे वैवाहिक जीवन ले लो, चाहे आप अपना घरेलू जीवन ले लो, प्रैक्टिकल रूप से आप हर रिश्ते को देखेंगे। तो यहाँ एक प्रॉब्लम ये आ जाती है कभी-कभी जातक उतना एक्साइटेड नहीं होता रिश्तों में या किसी काम को लेकर भी कभी-कभी एक्साइटेड नहीं रहता। इस वजह से जातक थोड़ा उदासीन सा रहता है किसी भी काम के प्रति, बट उसके मन में काफ़ी दृढ़ता चल रही होती है, मन में काफ़ी आत्मविश्वास होता है। लेकिन हम इतना मान सकते हैं अगर ये युति आपके पंचम भाव में है तो ऐसे जातक अपने खुद के बल पे बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत ही कड़े डिसीजन ले सकते हैं। अपने डिसीजन से बार-बार अगर ये पीछे हटते हैं, इनकी सफलता की जो गारंटी है वो इनको नहीं मिल पाती और सफलता मिलने में इनको काफ़ी देर हो जाएगी। ऐसे जातकों को चाहिए कि वो ठीक से एनालिसिस करके कोई ऐसी परिस्थिति जहाँ पे बहुत ज़्यादा रिस्क हो वहाँ पर थोड़ा और समय लेके निर्णय करें तो ज़्यादा बेहतर है। ऐसे जातक अपने संतान के ऊपर बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं, संतान के प्रति बहुत ही कड़ा स्वभाव इनका हो सकता है, बट ये अपनी संतान को लेके केयरफुल भी बहुत ज़्यादा होंगे। शनि और सूर्य का यहाँ युति होना कुछ हद तक पिता से बहुत कुछ जातक एक्सपेक्ट कर रहा होता है कभी-कभी जब सूर्य प्रबल स्थिति में हो, लेकिन अक्सर पिता के साथ मतभेद देखने को मिलते हैं। सबसे बड़ा फायदा इस युति का यह है कि जातक देरी से सक्सेसफुल होता है लाइफ में, या देरी से डिसीजन लेके उस डिसीजन पे टिका रहता है, बट लेटर एज में सक्सेस मिलने की संभावनाएं सबसे ज़्यादा रहेंगी। साथ ही आपकी जो एबिलिटी है, आपकी जो क्षमता है, जब आपको उसकी रिक्वायरमेंट है, जब आपको वो चाहिए, उस समय तक उसको आप डेवलप नहीं कर पाएंगे। एक नॉर्मल इंसान की तुलना में थोड़ा सा आप समय ज़्यादा लेंगे, लेकिन जो भी काम आप करेंगे बिल्कुल सॉलिड तरीके से करेंगे, बहुत अच्छे तरीके से करेंगे और एक व्यवस्थित तरीके से करेंगे। हर कार्य आपको व्यवस्थित तरीके से चाहिए, आपको बहुत ही जीवन में अनुशासन पसंद है। इसके अलावा ऐसे जातक धन को लेकर थोड़ी ज़्यादा उग्र हो सकते हैं, धन को लेकर इनके मन में काफ़ी सारे विचार चलेंगे। ये कभी-कभी बहुत सारे लोगों को पैसा उधार भी दे देंगे, लोगों की सेवा भी कर देंगे, बट पैसे कमाने के मामले में काफ़ी माहिर हो सकते हैं। इनके पास इनके खुद के द्वारा डेवलप किए गए इनकम सोर्सेज हो सकते हैं। ऐसे जातक अपने लाइफ में हमेशा जो रियल अनुभव इनको मिलते हैं, जो रियल एक्सपीरियंस इनको मिलते हैं, उनसे बहुत कुछ सीखेंगे। ऐसे जातक जितना ज़्यादा प्रैक्टिकल रहेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है। फिर अपने नेटवर्क पे सबसे ज़्यादा ये ध्यान देते हैं, ये हमेशा दूसरों के लिए भी प्लानिंग करके देंगे। तो एक अच्छे प्लानिंग करने वाले व्यक्ति ये हो सकते हैं, बहुत अच्छे प्लानर हो सकते हैं। डेली लाइफ को ले लो या अपने कार्य क्षेत्र को ले लो या किसी भी अन्य प्रकार के एडवाइस आप इन लोगों से ले सकते हो। ऐसे जातक वास्तव में अपने करियर पर ज़्यादा फोकस करेंगे, बट इनका फोकस अपने नेटवर्क पर भी काफ़ी रहेगा। अब क्योंकि दोनों ही ग्रहों की दृष्टि लाभ स्थान पर पड़ती है, तो जातक अपनी मेहनत से, भले ही वो अपने माइंड से मेहनत करेगा, भले ही वो शारीरिक रूप से मेहनत करेगा, पैसा बहुत ज़्यादा कमाएगा, बट पैसा बहुत जल्दी दूसरों को भी दे देंगे। ये थोड़ा उदार होते हैं दूसरों के मामले में, जल्दी दूसरों को हेल्प कर देते हैं। अगर आप इनके अंडर में काम करते हो या इनके कहे अनुसार चलते हो तो ये आपके लिए कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इनके अगेंस्ट होते हो तो ये आपके अगेंस्ट बहुत कड़ा डिसीजन ले सकते हैं।
ऐसे जातक बिना किसी मतलब के दूसरों को कभी नुकसान नहीं पहुंचाते, लेकिन अगर पहले सामने वाला इनको नुकसान पहुंचाता है तो फिर ये उसका बदला अवश्य लेते हैं। इस प्रकार के जातकों को सरकार से हमेशा लाभ मिलता रहेगा। अगर जातक बहुत ज़्यादा अनुशासित तरीके से कार्य करे, बहुत ही समय का पाबंद रहे, तो जातक अपने जीवन में बहुत कुछ कर पाएगा। क्योंकि पंचम भाव वो भाव है जहाँ पर हम हमारे डिसीजंस लेते हैं, हम जहाँ पर सोचते विचारते हैं, निर्णय करते हैं और एक फाइनल डिसीजन तक पहुँचते हैं, जहाँ पर हमारी सोच किस प्रकार की है ये निर्धारित होता है। तो जब भी ये कंजक्शन हो, अब जितना ज़्यादा क्लोज ये कंजक्शन होगा उतना ज़्यादा यहाँ आपको थोड़ी प्रॉब्लम भी आएगी, क्योंकि जातक थोड़ा ज़्यादा सनकी हो जाता है, जातक ज़्यादा अनुशासित हो जाता है, वो देखा जाए तो संरचनात्मक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाता है, मानसिक रूप से बहुत दृढ़ हो जाता है। तो ऐसा व्यक्ति स्वभाव से बहुत सैद्धांतिक या हम कठोर बोल सकते हैं, कठोर होगा। ऐसा जातक दूसरों के साथ कुछ नियमों को फॉलो करेगा, जब भी वो किसी के साथ घुलेगा मिलेगा, किसी के साथ बातचीत करेगा, तो वो अपने कुछ पर्टिकुलर सिद्धांतों को फॉलो करेगा, अपने नियमों को फॉलो करेगा, उनके अकॉर्डिंग ही वो चलेगा। ऐसे जातकों की लाइफ में बहुत सारे ऐसे अवसर आ सकते हैं जहां पर इनका कांटेक्ट बहुत बड़े-बड़े लोगों से हो सकता है, सरकारी लाभ इनको अवश्य मिलता है लाइफ में। लेकिन थोड़ा सा जो यहाँ फ्रस्ट्रेशन का कारण बनता है वो बनता है इनका 20 से 25 वर्ष तक की जो एज है वहाँ तक इनको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, इनको अपने आप को बहुत ज़्यादा डेवलप करना पड़ता है, इनको अपनी मानसिक क्षमता और शारीरिक क्षमता दोनों को ही काफ़ी ज़्यादा डेवलप करना पड़ता है, तब जाकर इनको सफलता मिलती है। तो यहाँ इजीली कुछ भी नहीं होने वाला। फिर ये कंजक्शन है वो आपको पार्टनरशिप में उतना अच्छा साबित नहीं होगा, क्योंकि यहाँ जो शनि है वो तीसरी दृष्टि से सप्तम भाव को देखते हैं, इस वजह से आपका जो टैलेंट है वो जरूर लोगों के सामने आता है, बट आपको जीवन साथी से बहुत कोई ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा ऐसा ज़्यादा आप एक्सपेक्ट ना करें। आप जितना ज़्यादा लाइफ में प्रैक्टिकल रहेंगे उतना ही ज़्यादा आपको किसी दूसरे से उम्मीद लगाना छोड़ देना चाहिए, उतनी ही एक्सपेक्टेशन आपको दूसरों से कम कर देनी चाहिए। ये जो युति है वास्तव में ये प्रैक्टिकल बनाती है जातक को, ज़्यादा से ज़्यादा इच्छा शक्ति देती है, मजबूत दृढ़ संकल्प देती है। तो ऐसा जातक कुछ भी कर सकता है, बस उसको फोकस अपने काम पे रखना पड़ेगा। अगर आपका फोकस हटा उसके बाद आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आएंगी और दोबारा से किसी भी काम पे फोकस करने में काफ़ी कठिनाई आएगी। तो ये कुछ परिणाम हो सकते हैं जब भी आपका सूर्य और शनि आपके पंचम भाव में युति कर रहे हैं।